Hello friends and my student, instrumental method of analysis BP701T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में अपने लास्ट टॉपिक Affinity Chromatography को अब स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Affinity Chromatography क्या होता है, इसके इंट्रोडक्शन, हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे, Affinity Chromatography किस सिद्धांत पे काम करता है, इसके प्रिंसिपल के बारे में बात करेंगे और Affinity Chromatography की थ्योरी के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा Affinity Chromatography है उसके बारे में बात करते हैं तो Affinity का क्या हमारा मतलब होता है, लगाव। तो जो भी हमारा कंपोनेंट है उसका हमारे मोबाइल फेज और स्टेशनरी फेज के साथ में क्या Affinity है उसके बेसिस पे हम लोग इसको सेपरेट आउट करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग Affinity Chromatography के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा Affinity Chromatography है, एक ये हमारा सिंपल प्यूरिफिकेशन की टेक्निक होता है जिसमें हमारे जो बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स हैं, लाइक एग्जांपल लें तो प्रोटीन, उसको हम लोग सेपरेट आउट करने का काम करते हैं। तो इसके पहले भी हम लोगों ने Ion Exchange Chromatography में भी प्रोटीन वगैरह का सेपरेशन होता है उसके बारे में बात किया था। Gel Chromatography में भी हम लोगों ने देख, देखा था कि वहाँ पे प्रोटीन का हमारा सेपरेशन होता है। तो जो हमारा Ion Exchange Chromatography है उसमें क्या होता है कि जो भी हमारा प्रोटीन वगैरह है और भी मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं उनके ऊपर क्या चार्ज है उसके बेसिस पे हम लोग उसको सेपरेट करते हैं। अगर हम लोग Gel Chromatography के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे हम लोग अलग अलग प्रकार के जो जेल्स हैं जिनका अलग अलग पोर साइज होता है उसको यूज करते हैं और हमारा जो प्रोटीन और मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं उनको उनके साइज के अनुसार, उनके मॉलिक्यूलर वेट के अनुसार सेपरेट आउट करने का काम करते हैं। और अगर हम लोग Affinity Chromatography के बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारे वहाँ पे मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स हैं, उनका हमारे स्टेशनरी फेज, हमारा जो उसमें लीगेंड वगैरह यूज करते हैं उसके साथ में क्या Affinity है उसके बेसिस पे हम लोग इसको सेपरेट आउट करते हैं। और इसको हम लोग बेसिकली प्रोटीन्स वगैरह और जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं उनका जो प्यूरिफिकेशन की प्रोसेस है उसके लिए यूज करते हैं। तो अगर हम लोग इसकी जो हिस्ट्री है उसको यहाँ पे देखें तो हमारे यहाँ पे थे दो जो साइंटिस्ट थे उन्होंने इसको डेवलप किया था। एक हमारे साइंटिस्ट थे उनका नाम था हमारा वो पेड्रो क्वेट्रिकेसस और एक हमारे थे साइंटिस्ट जिनका नाम था, इनका नाम था हमारा वो मेरी विलचेक। उन्होंने 1968 में पहली बार इस टेक्निक को डेवलप करने का काम किया था। अगर हम लोग इसका ये जो हमारा है यहाँ पे मेथड उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा होता है प्रोटीन वगैरह है या जो भी हमारे न्यूक्लिक एसिड वगैरह होते हैं उसको हम लोग Affinity Chromatography को के मेथड को यूज करके सेपरेट करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे दो बार मेथड लिख गया है, एक को हम लोग कट कर देंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा होता है, कह सकते हैं प्रोटीन है या जो हमारे न्यूक्लिक एसिड वगैरह है, डीएनए आरएनए है, उनका जब हम लोग यहाँ पे जो सेपरेशन है वो करने का काम करते हैं तो ये जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, प्रोटीन वगैरह है या जो भी हमारे मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं जिन्हें हमें सेपरेट करना होता है तो उसको हम लोग जो हमारा एक और कंपाउंड है जो कि हमारा लीगेंड यहाँ पे कहलाता है उसको हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। और ये जो हमारा होता है लिगेंड, उसका हमारे जो स्पेसिफिक वहाँ पे मॉलिक्यूल है जिसे हमें सेपरेट करना है उससे हमें एक स्पेसिफिक इंटरेक्शन वहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी हमारा वहाँ पे है वो लिगेंड, उसके साथ में हमारा वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल हमें बाइंड होते हुए देखने को मिलता है, उसके साथ में उसका इंटरेक्शन हमें स्पेसिफिकली हाई देखने को मिलता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करें तो जो भी हमारा लिगेंड है जिसको हम लोग अपने मॉलिक्यूल को सेपरेट करने के लिए यूज़ करते हैं, उसको फिर हम लोग कोई भी सॉलिड सपोर्ट या सपोर्ट वगैरह को यूज़ करके उसके ऊपर इमोबिलाइज करते हैं। तो जो हमारा वहाँ पे है सपोर्ट, उसके ऊपर जब हम लोग लिगेंड को इमोबिलाइज कर देते हैं तो वो हमारा स्टेशनरी फेज को फॉर्म करता है, और जो हमारा वहाँ पे मॉलिक्यूल है जिसको हमें सेपरेट करना है उसको फिर हम लोग जो हमारा मोबाइल फेज है उसमें रखते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब हमारा लिगेंड और जो मॉलिक्यूल है वो आपस में इंटरेक्ट करता है तो फिर वहाँ पे क्या होता है कि हमारा जो वहाँ पे अलग अलग मॉलिक्यूल के मिक्सचर हैं उनमें से कोई एक मॉलिक्यूल हमारा जो लिगेंड के लिए स्पेसिफिक है वो आके लिगेंड से अटैच होते हुए देखने को मिलता है, और जो हमारे मॉलिक्यूल्स हैं वो हमें वॉश आउट होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो आगे जब हम लोग डायग्राम में देखेंगे तो कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से क्लियर होगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो भी हमारा अगर प्रोटीन का कोई हमारे पास मिक्सचर होता है तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा वहाँ पे कॉलम है जिसके अंदर वो पर्टिकुलर हमारा लिगेंड है, तो उस कंडीशन में हम लोग जो भी हमारा वहाँ पे प्रोटीन का मिक्सचर है उसके थ्रू जब उसको पास करते हैं तो फिर हमारा वो जो स्पेसिफिक प्रोटीन है वो उस लिगेंड के साथ में हमें कंबाइंड होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो भी हमारा प्रोटीन का मिक्सचर था उसमें से कोई एक प्रोटीन फिर हमें लिगेंड के साथ में बाइंड होते हुए देखने को प्राप्त होता है। ऐसा इसलिए होता है कि वो हमारा जो वहाँ पे होता है प्रोटीन और हमारा लिगेंड है उसके एक तरह से बीच में हमें वहाँ पे स्पेसिफिक और हाई अगर Affinity देखने को मिलती है, इनके बीच में एक स्पेसिफिक और हाई Affinity अगर होती है तो फिर ये आपस में हमें बाइंड होते हुए देखने को मिलते हैं। With the help of the lock and key जो थ्योरी है उसके अनुसार ये आपस में कनेक्ट होते हुए देखने को मिलते हैं। और इस कंडीशन में क्या होता है कि जो भी हमारे वहाँ पे और प्रोटीन्स होते हैं हमारे मिक्सचर के अंदर वो हमें अपने सोल्यूशन से वॉश आउट बाहर निकलते हुए, अपने कॉलम से बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि और जो प्रोटीन्स हैं उनका हमारा जो लिगेंड है उसके साथ में वो बाइंड नहीं हो पाते हैं, जिसके कारण कि वो हमें वहाँ पे बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और हमारे जब जो वहाँ पे स्पेसिफिक प्रोटीन हमारे लिगेंड के साथ में बाइंड हो जाता है और प्रोटीन हमारे वहाँ से वॉश आउट हो जाते हैं तो उसके बाद में फिर हम लोग अपनी जो कंडीशंस हैं उनमें कुछ वहाँ पे बदलाव करते हैं, पीएच में चेंज करेंगे या जो हमारा कॉलम में बफर है उसका जो आयनिक स्ट्रेंथ है उसमें अगर वहाँ पे वो चेंज करेंगे तो फिर हमें ये जो यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म हुआ था, बाइंडिंग हुआ था लिगेंड और पर्टिकुलर एक प्रोटीन के साथ में, वो हमें ब्रोकन होते हुए देखने को प्राप्त होगा, ब्रेक होते हुए देखने को प्राप्त होगा और उसके बाद में उसको फिर हम लोग वहाँ पे प्योर प्योर फॉर्म में सेपरेट आउट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम लोग अपनी जो प्रोसेस है उसको उसमें से अपना जो भी स्पेसिफिक प्रोटीन है उसको सेपरेट करने का काम करते हैं। तो आइए इसको डायग्राम से देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से क्लियर होगा। तो यहाँ यहाँ पे जो ये है ये हमारा बेड है या इसको हम लोग मैट्रिक्स कहते हैं या सिंपली सॉलिड सपोर्ट के नाम से इंडिकेट करते हैं। ये जो हमारा है उसके साथ में जो हमारा लीगेंड है जो कि एक पर्टिकुलर प्रोटीन के लिए स्पेसिफिक होता है, उसको यहाँ पे इसके साथ में इमोबिलाइज करने का काम करते हैं, अटैच करने का काम करते हैं। तो जब ये इसके साथ में अटैच हो जाता है तो फिर हमारा प्रोटीन का जो मिक्सचर है जिसमें हमें अलग-अलग जो टाइप के प्रोटीन है उसको जब इसके थ्रू पास करते हैं तो क्या होता है कि जो इसका स्ट्रक्चर है वो भी इसमें फिट नहीं होगा, ये भी इसमें फिट नहीं हो पाएगा, ये भी इसमें कहीं फिट नहीं हो पाएगा, लेकिन ये यहाँ पे आसानी से इसके अंदर हमें फिट होते हुए देखने को प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारे हो, होते हैं कंपीटिंग हमारे प्रोटीन हैं, जो भी हमारे मिक्सचर्स हैं, वो जब यहाँ पे इसके पास में आते हैं तो हमारा जो स्पेसिफिक प्रोटीन है वो हमारे लिगेंड के साथ में हमें कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हुए देखने को मिलता है। तो यहाँ पे क्या है कि जो हमारा प्रोटीन और हमारा लिगेंड है उसका कॉम्प्लेक्स हमें बनते हुए देखने को मिलता है और जो हमारे प्रोटीन है वो हमें प्रोसेस से बाहर निकलते हुए वॉश आउट होते हुए देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि ये हमारे लिगेंड से बाइंड यहाँ पे नहीं हो पाते हैं। अब क्या हुआ, जब हमारी प्रोसेस कंप्लीट हो गई, हमारा जितना भी वहाँ पे और प्रोटीन थे जब वो बाहर निकल गए, तब हम क्या करते हैं कि हमारा जो वहाँ पे, अ, कंडीशन है, ल-, लाइक पीएच है, आयनिक स्ट्रेंथ वगैरह है, उसको चेंज करते हैं। तो क्या होता है कि इनके बीच का कॉम्प्लेक्स हमें, अ, जो बॉन्ड है वो ब्रेक होते हुए देखने को प्राप्त होता है और जब ये बॉन्ड ब्रेक होता है तो फिर हम लोग इसको यहाँ से प्योर फॉर्म में अलग कर लेते हैं। तो इस टेक्निक को हम लोग यूज़ करते हैं अपने Affinity Chromatography में अपने मैक्रोमोलिक्यूल्स को, प्रोटीन्स वगैरह को सेपरेट आउट करने के लिए। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो हमारा Affinity Chromatography है वो किस सिद्धांत पे काम करता है, Principle of Affinity Chromatography के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा Affinity Chromatography है, एक ये हमारा काफ़ी पावरफुल क्रोमेटोग्राफिक मेथड होता है जिसमें हमारा जो स्पेसिफिक मॉलिक्यूल है उसको हम लोग बेसिकली, अ, उसका जो प्यूरिफिकेशन है उसमें इसको यूज़ करते हैं। हमारा जो वहाँ पे अलग-अलग मॉलिक्यूल्स के हमारे ग्रुप होते हैं, कॉम्प्लेक्स मिक्सचर है, उसमें से एक स्पेसिफिक मॉलिक्यूल को प्यूरिफाई करने के लिए, सेपरेट करने के लिए हम लोग बेसिकली इस टेक्निक को यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो भी, अ, हमारा वहाँ पे, अ, जो हमारा वहाँ पे लिगेंड है या जो हमारे दो मॉलिक्यूल्स हैं, एक हमारा लिगेंड हो गया और एक हमारा वो कंपोनेंट है, मॉलिक्यूल है जिसे हमें सेपरेट करना है, उनके बीच में हमें एक हाई स्पेसिफिक जो हमारा बायोलॉजिकल इंटरेक्शन है वो देखने को प्राप्त होता है। और ये जो हाई स्पेसिफिक बायोलॉजिकल इंटरेक्शन हमारे दो मॉलिक्यूल्स के बीच में देखने को मिलता है, इसी के बेसिस पे हम लोग इनको सेपरेट आउट करने का काम करते हैं। तो आइए अब हम लोग अगर हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल लें तो यहाँ पे जो हमारा, अ, अलग-अलग एंजाइम्स होते हैं उनमें हम लोग जो हमारा वहाँ पे मिक्सचर है उसमें एक स्पेसिफिक अगर सबस्ट्रेट को यूज़ करते हैं तो फिर हम लोग एक स्पेसिफिक एंजाइम को अपने मिक्सचर में से अलग यहाँ पे वो कर सकते हैं। जो हमारा वो होता है वो रिसेप्टर और हमारे वो लिगेंड को भी सेपरेट करने के लिए हम लोग इसको उपयोग करते हैं, क्योंकि इनके बीच में भी हमें एक हाई, अ, इंटरेक्शन देखने को मिलता है। और जो हमारे होते हैं एंटी, अ, जो हमारे एंटीबॉडीज़ हैं उसको हम लोग एंटीजन वगैरह को यूज़ करके आसानी से सेपरेट करने का काम करते हैं। स्पेसिफिक एंटीबॉडी को एक स्पेसिफिक एंटीजन को यूज़ करके सेपरेट आउट करने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग इस तरीके से बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा इंटरेक्शन होता है, हमारा जो वहाँ पे लिगेंड है और हमारा मॉलिक्यूल है उसके बीच में जो इंटरेक्शन होता है वो हमें एक रिवर्सिबल इंटरेक्शन देखने को प्राप्त होता है। और ये जो हमारा होता है रिवर्सिबल इंटरेक्शन, इसी को यूज करके हम लोग अपने कंपोनेंट को, मॉलिक्यूल को प्यूरिफाई करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब हमारा ये जो जो हमारा वहाँ पे कह सकते हैं मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में जो इंटरेक्शन है, या जो हमारा एक वहाँ पे कह सकते हैं कि मॉलिक्यूल है वो जो हमारे वहाँ पे वो लिगेंड के साथ में उसका इंटरेक्शन हो रहा है, उसको फिर हम लोग जो हमारा लिगेंड है उसको हम लोग जो भी हमारा सॉलिड सपोर्ट है उसके ऊपर हम लोग उसको फिक्स करने का काम करते हैं और इसको हम लोग स्टेशनरी फेज की तरह बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो यहाँ आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा यहाँ पे ऐसा लिगेंड जिसकी Affinity हमारे मॉलिक्यूल्स के साथ में ज़्यादा होती है, या जो हमारा लिगेंड जो कि हमारे मॉलिक्यूल के साथ में इंटरेक्ट करता है, उसको फिर हम लोग जो हमारा सॉलिड सपोर्ट है उसके ऊपर हम लोग प्लेस कर देते हैं और इसको हम लोग एज ए स्टेशनरी फेज यहाँ पे यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा होता है टारगेट मॉलिक्यूल जिसे हमें सेपरेट करना होता है, उसको हम लोग अपने मोबाइल फेज में बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो आइए इसको डायग्राम से देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से क्लियर होगा। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारा है जो सॉलिड सपोर्ट है वो यहाँ पे है और ये हमारा जो स्पेसिफिक यहाँ पे लिगेंड है वो इस प्लेस पे है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो यहाँ पे क्या है कि जो हमारा होता है यहाँ पे सॉलिड सपोर्ट, उसके ऊपर जो हमारा लिगेंड है जिसकी Affinity हमारे मॉलिक्यूल के साथ में ज़्यादा है, उसको हम लोग यहाँ पे इसके ऊपर प्लेस कर देते हैं। तो ये हमारा एक इमोबिलाइज जो होता है लिगेंड वो फॉर्म हो जाता है। इसको हम लोग एज ए स्टेशनरी फेज अपने Chromatography में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारे यहाँ पे होते हैं, जो हमारा एक तो वो सैंपल है जिसके अंदर हमारा जो टारगेट मॉलिक्यूल है, ये यहाँ पे हमारा जो टारगेट मॉलिक्यूल है वो है, उसको फिर हम लोग इसके थ्रू पास करते हैं। तो ये जो हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है जिसे हमें सेपरेट करना है, उसको हम लोग मोबाइल फेज के साथ में यहाँ पे इंट्रोड्यूस करने का काम करते हैं। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर हम लोग ये, ये जो मॉलिक्यूल है इसके बारे में बात करें तो ये भी इसके साथ में अटैच नहीं होगा, ये भी इसके साथ में अटैच नहीं होगा, ये भी इसके साथ में अटैच नहीं होगा, बट ये यहाँ पे आके हमें लॉक एंड जो की है उसकी तरफ फिट होते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो क्या होगा कि फिर हमारा जो यहाँ पे होगा इमोबिलाइज हमारा लिगेंड है और जो हमारा यहाँ पे सैंपल में से जो हमारा जो टारगेट मॉलिक्यूल है वो यहाँ पे एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हुए देखने को प्राप्त होंगे और जो हमारे यहाँ पे कह सकते हैं मॉलिक्यूल्स हैं वो एज ए इम्प्योरिटी हमारे प्रोसेस से बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होंगे। उसके बाद में जब हमारी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी तब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि हमारा जो पीएच है, आयनिक स्ट्रेंथ वगैरह है, टेम्परेचर वगैरह है, उसको अगर हम लोग यहाँ पे करेंगे चेंज तो क्या होगा कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स यहाँ पे फॉर्म हुआ है, जो भी हमारा यहाँ पे लिगेंड और हमारा जो यहाँ पे टारगेट मॉलिक्यूल है इसके बीच में जो बॉन्ड फॉर्म हुआ है वो हमें ब्रेक होते हुए देखने को मिलेगा। और जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो फिर हमारा ये जो हमारा कंपाउंड है, जो हमारा मॉलिक्यूल है, वो हमें प्योर फॉर्म में यहाँ पे सेपरेट आउट होते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो इस टेक्निक को हम लोग यूज़ करते हैं अपना जो भी हमारा मिक्सचर है उसमें से अपने स्पेसिफिक कंपोनेंट को सेपरेट आउट करने के लिए।
अब हम लोग यहाँ पे Theory of Affinity Chromatography के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग Affinity Chromatography की थ्योरी के बारे में बात करते हैं तो अगर हम लोग ये मानते हैं कि जो हमारा टारगेट कंपाउंड है जिसे हमें सेपरेट करना है, अगर वो हमारा टी है और जो हमारा लीगेंड है जो कि स्टेशनरी फेज के साथ में अटैच है, अगर वो हमारा यहाँ पे एल है और इनके बीच में जो हमारी वहाँ पे रिएक्शन होती है वो हमारा यहाँ पे एड्जॉर्प्शन की रिएक्शन भी होती है और डिजॉर्प्शन की रिएक्शन भी हमें देखने को प्राप्त होती है। और जब यहाँ पे ये जो हमारा होता है टारगेट कंपाउंड और लीगेंड है उसके बीच में जब हमारा एड्जॉर्प्शन की रिएक्शन होती है तो उस कंडीशन में हमारा लीगेंड और टारगेट का कॉम्प्लेक्स फॉर्म होते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। तो आइए ये जो रिएक्शन है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि ये हमारा जो सॉलिड सपोर्ट है, मैट्रिक्स है, वो है, उसके साथ में जब हम लोग जो लीगेंड है उसको कंबाइंड कर देते हैं तो ये हमारा जो लीगेंड है अगर वो यहाँ पे एल है और जो हमारा टारगेट कंपाउंड है जिसे हमें सेपरेट करना है अगर वो हमारा टी है तो उस कंडीशन में जब ये यहाँ पे इसके ऊपर आके इसका हमें एड्जॉर्प्शन देखने को मिलेगा तो क्या होगा, ये यहाँ पे इसके साथ में कनेक्ट हो जाएगा और जो हमारा यहाँ पे सैंपल के अंदर मॉलिक्यूल है वो हमें वॉश आउट होते हुए देखने को प्राप्त होंगे। उसके बाद में जब ये इसको यहाँ पे छोड़ेगा तो वो हमारी जो रिएक्शन है वो हमारी यहाँ पर डिसॉर्प्शन की रिएक्शन एक तरह से कहलाएगी। और जब यहाँ पे जो हमारा डिसॉर्प्शन की रिएक्शन होगी तो क्या होगा कि यहाँ पे हमें ये इससे फ्री होते हुए देखने को प्राप्त होगा और प्योर फॉर्म में हम लोग अपने टारगेट कंपाउंड को कलेक्ट कर लेंगे। तो इनके बीच में हमें एक इक्विलिब्रियम होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग जो हमारा जो हमारा इक्विलिब्रियम है उसका जो हमारा डिसोसिएशन कांस्टेंट है उसके बारे में बात करते हैं तो उसको हम लोग सिंपली के डी से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। तो जो हमारा के डी है वो हमारा यहाँ पे वो डिसोसिएशन जो कांस्टेंट है, टूटने का जो कांस्टेंट है वो हमारा है। तो यहाँ पे ये इस प्लेस पे क्या होगा कि जो हमारा यहाँ पे है जो हमारा होता है वो लीगेंड, उसकी जो हमारी कंसंट्रेशन है इनटू the जो हमारा टारगेट कंपाउंड है उसकी जो हमारी कंसंट्रेशन है अपॉन the जो हमारा जो हमारा है लीगेंड और टारगेट का कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ है उसकी क्या कंसंट्रेशन है, इस इक्वेशन को यूज करके हम लोग जो हमारा इक्विलिब्रियम पे डिसोसिएशन कांस्टेंट है के डी है उसको हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारे यहाँ पे थे जो दो हमारे साइंटिस्ट थे, एक का नाम था ग्रेव और दूसरे का नाम था वो, उन्होंने 1974 में एक रेशियो को एक्सप्रेस करने का काम किया था। ये जो हमारा रेशियो था वो क्या था, ये था हमारा द, ये कहलाता है बाउंड वो टारगेट और जो टोटल टारगेट है उसके बीच का जो रेशियो है उसको पहली बार इन्होंने देने का काम किया था। तो यहाँ पे अगर इस रेशियो के बारे में बात करते हैं तो क्या होता है कि जो हमारा बाउंड टारगेट होता है अपॉन the जो हमारा टोटल यहाँ पे वो टारगेट है ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होता है जो हमारा एल ओ अपॉन यहाँ पे के डी प्लस एल ओ के यहाँ पे इक्वल होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे एल ओ के बारे में बात करते हैं तो एल ओ क्या है, ये हमारा जो लीगेंड की कंसंट्रेशन है वो बेसिकली यहाँ पे कहलाता है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे अगर यहाँ पे अगर बात करते हैं तो जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं कि जो बाउंड टारगेट है वो क्या है, तो हमारा वो टारगेट क्या है कि जब हमारा ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो जाता है तो वो हमारा जो है ये हमारा सिंपली जो हमारा बाउंड टारगेट है वो कहलाता है। और जब अगर हम लोग जो हमारा वो टोटल जो हमारा टारगेट है उसके बारे में बात करते हैं तो ये क्या है कि हमारा जो वहाँ पे एक तरह वो टोटल हमारा वो लीगेंड है जो कि अभी भी फ्री है और कंपोनेंट को बाउंड करने के लिए वो हमारा यहाँ पे जो टोटल टारगेट है वो यहाँ पे कहलाता है। और इसको कैलकुलेट करने के लिए, इसके रेशियो को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इस इक्वेशन को बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा यहाँ पे प्रोटीन बाइंडिंग है या जो हमारा बाइंडिंग है वो उसी कंडीशन में सक्सेसफुल होगी जब हमारा यहाँ पे ये जो रेशियो है, हमारा जो बाउंड और टोटल टारगेट का जो रेशियो है, अगर वो एक के जितना पास में आता है, एक के एक के पास जितना होता है उतना ही हमें हमारा जो बाइंडिंग है वो सक्सेसफुल अच्छी होते हुए देखने को मिलती है। और जितना ही हमारी बाइंडिंग वहाँ पे अच्छी होगी, सक्सेसफुल होगी, उतना ही हमें वहाँ पे अच्छा प्योरीफिकेशन या सेपरेशन अपने कंपोनेंट का देखने को प्राप्त होगा। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा के डी की वैल्यू होती है वो किन किन चीज़ों से अफेक्ट होती है, तो अगर हमारा जो वहाँ पे पीएच है उसमें चेंजेस आते हैं तो केडी की वैल्यू हमें चेंज होते हुए देखने को मिलती है। आयनिक स्ट्रेंथ भी जो है वो भी हमारी यहाँ पे केडी की वैल्यू को अफेक्ट यहाँ पे करता है और जो हमारा टेम्परेचर है वो भी हमारे केडी की वैल्यू को अफेक्ट करने का काम करता है। तो अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे वो केडी की जो वैल्यू है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो वो हमारा जो ये रेशियो है उससे जितना कम होती है उतना ही वो हमारा वहाँ पे सेपरेशन हमें अच्छा देखने को प्राप्त होता है। और यहाँ पे हम लोग इसकी जो वैल्यू है, इसके जो फैक्टर्स हैं उसको वहाँ पे प्रॉपरली अगर स्टडी करते हैं तो लास्ट में जब हम लोग अपने जो भी हमारा वहाँ पे कंपाउंड है जिसको हमें सेपरेट करना है उसको आसानी से सेपरेट कर सकते हैं, पीएच को चेंज करके, आयनिक स्ट्रेंथ को चेंज करके या टेम्परेचर वगैरह को चेंज करके। तो I think so जो हमारा यहाँ पे Affinity Chromatography है उसका इंट्रोडक्शन, उसका प्रिंसिपल और उसकी थ्योरी आप लोगों को प्रॉपरली अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.